आप सभी को मैं नमश्कार स्वाहत है आपका फिवर्ड हेल्फ के रभी और आज हम जानेंगे समुद्र का जहाँ कहलाए जाने वाले समुद्र फेन के बारे में समुद्र फेन क्या होता है समुद्र फेन के प्रियोग के क्या-क्या फायदे होते हैं समुद्र फेन का उपयोग हम कैसे कर सकते हैं और समुद्र फेन के सेवन के दौरान हमको किन-किन चीलों के साथानी बरतनी चाहिए समुद्र फेन का बॉपनिकल नाम सेपिया ओफिसी नेलिस होता है और अंग्रेजी में इसको कटल फिश बोन कहते हैं इसके अलाबा इसको अलग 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 नामों से जाना जाता है समुद्र फेन समुद्र का ज़ाग नहीं होता है यह है कटलफिश नावक मचली की हट्टी या कवच होता है जो कुछ समय बाद विशेश आकृतिका हो जाता है और समुद्र के पानी पर तैंड लगता है समुद्र फेन सफेदी लिये हुए कठोर तथा नाजुक होता है और दिखने में लंबा, चक्टा, चकोर, एवं अंडाकार होता है इसकी बहरी सते कई पर्टों से बनी हुए दिखाई देती है और वित्री सते कठोर, जाली दाग, एवं असानी से तूपने वाली होती है समद्र फेन और शदी के लूप में फ्रियोब किया जाता है यह कान की बिमारियों में लापदायक, नेत्रों के लिए हित कर, पित दोश और कौप दोश का नाश करने वादा और स्वाद में फीका और तीक्षन होता है समद्र फेन एक एलकलाइजर है और केलिशम का एक अद्बुद सोर्स है इसमें केलिशम कार्गोनेट 80-85 प्रतिशत पाया जाता है इसके अलावा इसमें फॉस्फेट, सल्फेट और सिरीगा जैसे पदार्ट पाया जाते हैं जिसकी वज़े से यह हमारी सेयद के लिए अधियन्त फायदेमंद है समुद्र फेन के सेवन के पायदों की बात की जायतों तोचा के लिए समुद्र फेन गुंकारी होता है यह विशेश रूप से तोचा से समंदिस समस्याओं के लिए प्रियोप किया जाता है इस समस्तिया में व्यक्ति समुद्र फेन के चून का सेवन भी कर सकता है एक ग्राम की मातरा में दिन में एक बार और भारी रूप से भी इसका प्रियोग कर सकता है समुदल फेन के चून में एक टी स्पून नीबू का रस और एक टी स्पून गुलाब जर मिला कर अपने चेहरे पर लगाएं और दो घंटे बाद गुन-गुने पानी से चेहरा धोलें इससे चेहरे पर निखार आता है और चेहरे की तोचा में सुधार होता है मुहासों की समस्तिया में समुदल फेन इस्तेमाल किया जाता है इस समस्तिया में व्यक्ति, चंदन का चून, नीम का चून, तुलसी का चून और समुदल फेन के चून को बराबर मातरा में लेकर इसमें थोड़ा गुलाब जल या दूद मिलाकर प्रभावित इस्थान पर लगाई और 15 मिनिट बाद ताजे पानी से धोली नियमित रूप से इस प्रिकर्या को करने से तोचा से समंधिस समस्तियां ठीक हो जाती है इस प्रिकर्या को व्यक्ति हफ्ते में तीन बार कर सकता है दातों को मजबूत करने में समुद्रफेन मददगार होता है क्योंकि इसमें प्रचुर मातरा में केल्शम कार्बोनेट पाया जाता है जो कि दातों के लिए काफी अच्छा होता है समुद्र फेन के चून से मंजन करना दातों के लिए काफी प्रभाख शाली होता है दिन में दो बार समुद्र फेन के चून से मंजन करने से दातों के विकार दूर हो जाते हैं और दात त्वस्त रहते हैं बालों के लिए समुद्र फेन लाफ कारी होता है अगर व्यक्ति हफते में 2-3 बार नहाने से 20 मिनट पहले 50 ग्राम दरी में समुत्र पेन का चून और प्याज का रस मिलाकर अपने बालों पर लगाए और 20 मिनट बाद उसको किसी अच्छे हरपर शैंपू से दोले तो उसके बालों में चमक आती है, बाल सुष्प रहती है और जल्दी सफेद नहीं होते निरंतर इसका फ्रियोग करने से बालों से समंदित दिक्कते खता हुडाती है ऐसी डिटी के लिए समुत्र पेन असरकारी होता है पाचन से समंदित समस्याओं में भी समुत्र फेन सकरात्मक प्रभाप परदर्शित करता है इस समस्या में दिक्ती समुत्र फेन के चून का सेवन कर सकता है हर रोज एक ग्राम की मातरा में शेयर के साथ रोजाना समुत्र फेन के चून का सेवन करने से ACIDITY की समस्या में अराम बिलता है तो अब हमने जाना समुद्रफेन के इस्तरमाल के फायदों के बारी ली चलिए जानते हैं समुद्रफेन का उप्योग हम कैसे कर सकते हैं समुद्रफेन का उप्योग हम इसका चून बना कर सकते हैं समुद्र फेन का चून बनाने के लिए सबसे पहले आप समुद्र फेन ले आए जो कि आपको पंसारी के दुकान यानि आयरुवेदिक श्टोर और ऑनलाइन बहुत ही असानी से मिल जाएगा उसके बाद आप इसको अच्छे से कूट कर, मिक्सी में अच्छे से पीस कर इसका चून बना दे और किसी साफ कपड़े की मदश से इस चून को किसी साफ जाव ने छानने आपका समुद्र फेन का चून तयार हो जाएगा फिर आप इसका सेवन कर सकते हैं प्रते दिन एक ग्राम की मात्रा में शेहत के साथ समुद्रफेन के चून का सेवन खासी की समस्या में भी कारगर होता है समुद्रफेन के सेवन के दोरान हमको कुछ शीडियों का ध्यान अथना चाहिए समुद्र फेन के लंबे समय तक सेवन के कोई दुछ प्रभाब नहीं होते लेकिन इसका सेवन बहुत अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए जो प्रेस्क्राइब दोस है वही लेनी चाहिए अतियर्दिक मात्रा में समुद्र फेन का सेवन करने से पाचन पर परभाप पड़ सकता है तो आज के लिए इतना ही अगर आपका कुछ सवाल है इस वीडियो से रिलेडेड तो आप कमेंट सेक्शन में पूस सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और शेर करें उन सभी के साथ जिनको आपको लगता है इस वीडियो से कुछ मदब हो सकती है और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए फिटिवर्ण हेल्थ केर को सस्क्राइब करें और बैट आइकन को भी दवाएं तक कि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए आप हमें शोचल वीडिया हेंडल्स पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी में जाएगा तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में धन्यवाद